नमस्कार दोस्तों, मैं हूं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer, motivational speaker and CEO Metas Overseas Limited. आप सभी का स्वागत करता हूं आज की इंफॉर्मेटिव वीडियो में। और आज हम जिस विषय पर बात करने वाले हैं वह है how to make money in share market. Share बाजार में पैसा कैसे कमाएं, ये बात हम लोग समझने वाले हैं। एज ए मारवाड़ी, हर मारवाड़ी एक काम जरूर करता है, वो जितना भी पैसा कमाता है ना, उस पैसे को ऐसी जगह निवेश करता है जहां पैसे से पैसा कमाया जा सके। इस विषय पर हम बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं कि कंपनी पैसा इकट्ठा करती कैसे है। कोई भी कंपनी जब फंड रेज करना चाहती है तो उसके पास दो मेथड होते हैं। सबसे पहला जो मेथड कंपनी अपनाती है वो होता है डेट फाइनेंस। डेट फाइनेंस का मतलब किसी से कर्जा ले लेना, जैसे लोन के रूप में या डिबेंचर्स के रूप में कंपनी कर्जा ले लेती है बैंक से या प्राइवेट इक्विटी ले लेती है, तो उसको डेट फंड बोलते हैं, डेट फाइनेंस बोलते हैं। दूसरी जो फंडिंग करने का तरीका होता है ना, फंड रेज करने का, वो होता है इक्विटी। इक्विटी का मतलब है अपनी कंपनी के शेयर या शेयर होल्डिंग या कंपनी का मालिकाना हक दूसरे व्यक्तियों के साथ शेयर करना। ये समझना बहुत ज़रूरी है कि किस तरह से कंपनी फंड रेज करती है। फंड रेज करने के लिए कंपनी क्या करती है, सबसे पहले वो कंपनी मेटास ओवरसीज लिमिटेड की तरह लिमिटेड कंपनी बनती है। उसके बाद में वो आईपीओ के जरिए फंड रेज करती है। और आईपीओ क्या होता है, आज मैं आपको ना बेसिक बातें बहुत सारी बताने वाला हूं, क्योंकि निवेश करने से पहले ना, यदि निवेश करने के बारे में आपको सब कुछ पता है तभी आप बेहतर तरीके से निवेश कर पाएंगे। तो कंपनी क्या करती है, आईपीओ इशू करती है और आईपीओ लेकर आती है। और आईपीओ क्या होता है, इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग, मतलब फंड रेज करने के लिए कंपनी अपनी इक्विटी, अपने शेयर को ओपन पब्लिक के पास लेकर आती है, एक्सचेंज में लेकर आती है, जहां से वो शेयर ट्रेड हो सकता है और जहां से वो पैसा कमा सकती है। दूसरा, अब ये शेयर बिकते कहाँ हैं, खरीदे बेचे कहाँ जाते हैं, तो दो एक्सचेंज हमारे इंडिया में ज़्यादातर फेमस हैं और वो क्या है, National Stock Exchange and Bombay Stock Exchange. दो तरह के एक्सचेंज हैं, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज और बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज। इसके अलावा अब ये समझना जरूरी है कि इन दोनों में डिफरेंस क्या है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं एनएससी, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज। अब नेशनल स्टॉक एक्सचेंज में जो भी कंपनी लिस्ट होती है वो क्या होती है, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज में कहते हैं Nifty. आपने कई बार एक टर्म सुनी होगी ना, Nifty, सेंसेक्स, इंडेक्स, ये सारी चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूं ताकि आप पहले चीज़ों को समझ तो लें, तभी तो निवेश करेंगे। तो Nifty क्या होता है, नेशनल 50, मतलब group of top 50 companies of large capital, मतलब जिन कंपनीज की सबसे ज़्यादा कैपिटल वैल्यू होती है ना मार्केट में, कैपिटलाइजेशन इसका सबसे बड़ा होता है, वो पहली 50 कंपनी जो होती हैं उसको हम बोलते हैं नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का Nifty. आप बहुत बार सुनेंगे Nifty, सेंसेक्स, ये सारी चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ। तो ये क्या होता है कि उन कंपनीज की कैपिटल कितनी बड़ी है। दूसरा जो होता है वो होता है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, और बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में जो इंडेक्स होता है उसको क्या बोलते हैं, सेंसिटिव इंडेक्स, सेंसेक्स। सेंसेक्स मतलब सेंसिटिव इंडेक्स। अब ये क्या होता है, ये होता है group of top 30 financially sound companies, वो 30 पहली कंपनी जो फाइनेंशियली जिनकी वैल्यू सबसे ज़्यादा बड़ी है। अब आपके मन में ये प्रश्न होना चाहिए कि किसी भी कंपनी की फाइनेंशियल वैल्यू कैसे कैलकुलेट होती है, तो वो समझते हैं हम कि फाइनेंशियल वैल्यू कैसे कैलकुलेट होती है।
जहां पर उस कंपनी के शेयर को कंपनी के मार्केट प्राइस ऑफ शेयर से मल्टीप्लाई करते हैं तो फुल वैल्यू आती है। तो इसका मतलब टॉप 50 लार्ज कैपिटल कंपनी जो होती हैं वो सारी कहाँ आती है? Nifty में। और Nifty कहाँ का होता है? वो होता है एनएससी का, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज। ऐसी टॉप 30 कंपनीज जो होती हैं लार्ज कैपिटल की, वो कहाँ आती है? वो आती है बीएसई में। और बीएसई का जो इंडेक्स होता है उसको बोलते हैं हम सेंसेक्स। पहले ये बात आपको क्लियर है, सेंसेक्स, Nifty, बीएसई, एनएससी। आगे चलते हैं कि किसी भी कंपनी का कैपिटलाइजेशन कैलकुलेट कैसे करते हैं। तो टॉप लार्ज कैपिटल कंपनी का अगर हमें कैपिटलाइजेशन देखना है कि इस कंपनी की कैपिटल वैल्यू कितनी है, मार्केट में इस कंपनी की एक्चुअल वैल्यू कितनी आती है, तो क्या होगा? Number of total number of share, उस कंपनी के शेयर कितने हैं, into market price per share, एक प्राइस का कितना प्राइस है, एक शेयर का कितना प्राइस है, ये कैलकुलेट होता है। जैसे मान लीजिए एक कंपनी के 1 लाख शेयर हैं और हर शेयर 10 रुपए का है, तो उस कंपनी की मार्केट कैपिटलाइजेशन कितनी हो गई? 10 लाख रुपए। ठीक है ना, ऐसी कैलकुलेट करते हैं। जैसे मान लीजिए 1 लाख शेयर है, 100 रुपए का एक शेयर है तो 1 करोड़ रुपए, इसको बोलते हैं मार्केट कैप। ठीक है, मार्केट कैप के बाद हम आगे समझते हैं कि वॉरेन बफे ने एक बहुत अच्छी बात कही। उन्होंने कहा losing money in stock market is near to impossible. Share बाजार में पैसा चला जाए, गंवा दें आप, ये नियर टू इम्पॉसिबल है। अगर ऐसा पॉसिबल है तो केवल जब जब आपको इसकी प्रॉपर नॉलेज ना हो। तो losing in losing money in share market is near to impossible. और वॉरेन बफे, जिनको share market का एक तरह से भगवान बोलते हैं या इन्वेस्टिंग का भगवान बोलते हैं, उन्होंने ये बात कही है। किस आधार पर कही है? इस आधार पर कही है कि यदि आपको बेसिक नॉलेज भी है तो आप आसानी से इन्वेस्टिंग से पैसा कमा सकते हैं। फाइन। और वो कहते हैं कि रिस्क क्या है share market की। अगर इन्वेस्टिंग की बात करूं तो सबसे बड़ा रिस्क क्या है? The biggest risk is not having required still skill. सबसे बड़ा रिस्क क्या है कि आपके पास रिक्वायर्ड स्किल्स नहीं है, आपको नॉलेज नहीं है, आपको तरीका नहीं पता, आपको मेथड नहीं पता। क्यों? क्योंकि आपने कहीं से सीखा नहीं है। जैसे इंडिया जैसे देश में बिजनेस के जब हम बात करते हैं तो लोग बिजनेस कहीं से सीख कर नहीं आते, अपने पेरेंट्स को देखकर, कॉम्पिटिटर को देखकर, फ्रेंड सर्कल में एक दूसरे को देखकर बिजनेस शुरू कर देते हैं और कहते हैं कि हम बिजनेस में आगे नहीं बढ़ पा रहे क्योंकि उनके पास रिक्वायर्ड स्किल्स नहीं है, है ना। तो यही बात वॉरेन बफे कहते हैं कि आपके पास अगर रिक्वायर्ड स्किल्स नहीं है तो आप कभी भी share market से पैसा नहीं बना सकते। अब आपने ये डिसाइड कर लिया कि स्किल मुझे डेवलप करनी है, तो बहुत सारे वीडियोस मेरे चैनल पर दिए हुए हैं जहां पर इन्वेस्टिंग से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें हैं। अब तरीका क्या है, करना कैसे है, उसको समझते हैं। सबसे पहले आपको एक ट्रेडिंग अकाउंट खोलना है। फाइन। अब ये ट्रेडिंग अकाउंट क्या होता है? ट्रेडिंग अकाउंट का मतलब होता है जहां पर आपके शेयर का ट्रेड होता है। ठीक है, बहुत से लोग कहते हैं डीमैट अकाउंट, तो पहले डिफरेंस मैं समझाता हूं। एक होता है बैंक अकाउंट जिसमें आपका कैश पैसा या बैंक में पैसा आपका डिपॉजिट है। दूसरा होता है ट्रेडिंग अकाउंट जहां पर ट्रेड होता है।
शेयर को खरीदा और बेचा जाता है, फाइन। और ट्रेडिंग अकाउंट से जो नेक्स्ट अकाउंट होता है वो होता है डीमैट अकाउंट। और डीमैट अकाउंट क्या होता है, जो शेयर आपने खरीदे या जो शेयर आपने बेचे वो आपका एक तरह से स्टॉक होता है, यहाँ पर स्टॉक होता है। मतलब एक तरह से जैसे आप कहते हैं ना गोडाउन, ये गोडाउन है आपका। इस गोडाउन में क्या होगा, आपने अपने बैंक अकाउंट से पैसा ट्रांसफर किया ट्रेडिंग अकाउंट में, ट्रेडिंग अकाउंट से आपने शेयर को खरीदा बेचा, खरीदा बेचने के बाद कितने शेयर आपने ले लिए या कितने बेच दिए वो आपके डीमैट अकाउंट से प्लस माइनस हो जाते हैं, फाइन। और यहाँ क्या होता है, ट्रेडिंग अकाउंट में क्या होता है, stock market का ट्रेड होता है। और ट्रेड कौन करता है, ट्रेडर, मतलब आप, आप ट्रेड करते हैं, फाइन। अब ये जो तीनों है ना चीज़ें, ये एक साथ कॉम्बिनेशन में भी हो सकती हैं। जैसे आप मान लीजिए आपने आईसीआईसीआई बैंक का अकाउंट है आपका, और इसी में आपका ट्रेडिंग या डीमैट अकाउंट भी बोलते हैं, इसी में आपका ट्रेडिंग एंड डीमैट अकाउंट है। एक्चुअली में होते ही तीन अलग अलग पार्ट हैं, एक बैंक अकाउंट, एक ट्रेडिंग और एक डीमैट। पर लोगों लोग सिर्फ एक ही बात करें, डीमैट अकाउंट, डीमैट अकाउंट। तो डीमैट अकेला नहीं होता, यहाँ ट्रेड होता है और बचने के बाद जो स्टॉक होता है वो यहाँ आ जाता है, फाइन। यहाँ पर क्या होता है, ट्रेडिंग अकाउंट में आप ट्रेड करते हैं और करता कौन है, आप। तो आपका ही बैंक अकाउंट है, आप ही ट्रेड कर रहे हैं, आप ही stock market से खरीद बेच कर रहे हैं। खरीद बेच करने के बाद जो आपके अकाउंट में आ गया उसको हम डीमैट अकाउंट में बचे हुए या खरीदे हुए या बेचे हुए शेयर कहते हैं हम, ठीक है। तो ये समझना जरूरी है। इसके बाद अब जो आपका ट्रेडिंग या डीमैट अकाउंट है, जहां पर आप ट्रेड करते हैं, जहां पर अपना स्टॉक रखते हैं, वहां आता क्या क्या है। तो डीमैट अकाउंट में जो चीज़ें आती हैं, जैसे म्यूचुअल फंड, एमएफ। बहुत सारी कंपनीज क्या कहती हैं कि आप म्यूचुअल फंड्स खरीद लीजिए। म्यूचुअल फंड्स का मतलब होता है कि group of different different investor in terms of share. तो म्यूचुअल फंड में अलग अलग कंपनीज के छोटे छोटे शेयर्स को इकट्ठा करके खरीद लिया जाता है। बंच ऑफ शेयर्स को जब छोटे छोटे इन्वेस्टर आपस में मिलकर खरीदते हैं उसको म्यूचुअल फंड कहते हैं। Next ETF, exchange traded fund, ये भी एक तरह का इन्वेस्टमेंट होता है जहां पर आप कर सकते हैं। गवर्नमेंट सिक्योरिटीज, गवर्नमेंट भी पैसा अर्न करने के लिए या पैसा रिसीव करने के लिए या इन्वेस्टमेंट लेने के लिए अपनी सिक्योरिटीज़ इशू करती हैं, तो वहाँ से भी आप चीज़ें खरीद बेच सकते हैं, सिक्योरिटीज़ को ले सकते हैं। इसके अलावा बॉन्ड्स और शेयर, बॉन्ड्स में आ गए, जैसे बहुत सारी कंपनीज के बॉन्ड होते हैं, आईसीआईसीआई बैंक का बॉन्ड है, पीयरलेस का बॉन्ड है, या बहुत सारे बैंक्स के, आईसीआईसीआई के अलावा आप एचडीएफसी, पीएनबीसी, बहुत सारी कंपनीज के बॉन्ड्स होते हैं, आप बॉन्ड्स खरीद सकते हैं। नेक्स्ट हो गया शेयर, शेयर को खरीदना बेचना, ये सारा का सारा काम आपके डीमैट अकाउंट में होता है जो आपके बैंक अकाउंट से लिंक होता है। तो फ्रेंड्स अब बात करते हैं कि share market में इन्वेस्ट करते समय में क्या बात को ध्यान रखना है, और वो क्या है, when to buy, when to hold और when to sell. कब हम शेयर को खरीदें, कितने समय तक उसको होल्ड करें और कब उसको बेचें, ये समझना बहुत ज़रूरी है। और इसको समझने के लिए ना एक सीधा सीधा सिद्धांत है, when the people are selling, जब ज़्यादा से ज़्यादा लोग चीज़ों को बेच रहे हों then buy, and when there is a fluctuation in market, जब मार्केट में बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएशन हो तो होल्ड करें, and when the people are selling then buy, when the people are buying then sell. तो stock market में इन्वेस्ट करते समय ना वॉरेन बफे की एक बात हमेशा याद रखना, और वॉरेन बफे ये कहते हैं कि जो फाइव परसेंट क्लास है वो सबसे ज़्यादा पैसा अर्न करती है share market में। क्यों? क्योंकि 95% of the masses are donating to 5% class. मतलब 95% लोग जो अपना पैसा है ना वो 5% लोगों को डोनेट कर देते हैं। और ये क्यों कहा? क्योंकि लोग ना सेंटीमेंट के हिसाब से चलते हैं, वो मार्केट को की फ्लक्चुएशन को देखते हुए ट्रेड करते हैं। जब मार्केट तेज़ी से बढ़ रही होती है ना तो उनकी टेंडेंसी होती है, उनका सेंटीमेंट होता है ज़्यादा चीज़ों को खरीदना, और जब मार्केट गिर रही होती है तो सबसे ज़्यादा सेल करते हैं। लेकिन जो 5% क्लास है वो इसके बिल्कुल अपोजिट चलती है। They know when the people are selling they buy, and when the people are buying they sell. तो ये 5% मासेस जो हैं, 95% जो मास है वो 5% क्लास के अकॉर्डिंग काम करती है। तो यहाँ पर समझ में आना है ना, the financial market consist of, इसीलिए कहते हैं कि the financial market is consist to buying and selling. जो फाइनेंशियल मार्केट है ना वो कंसिस्ट है किस वजह से? बाइंग एंड सेलिंग के आधार पर। Most of the time this is the difference between retail trader और इन्वेस्टर। दो अलग अलग कम्युनिटी ट्रेड करती है। मैंने कहा था 5% लोग जो होते हैं वो 95% लोगों का पैसा खा जाते हैं, एक तरह से उनसे कमा लेते हैं। खा जाते का मतलब ये मत सोचना कि पैसे ले लिए उनसे छीन लिए। खा जाते हैं का मतलब वो जो स्मॉल स्केल इन्वेस्टर होता है वो मार्केट सेंटीमेंट को समझ ही नहीं पाता। जब दुनिया बेच रही होती है तो वो भी बेचना शुरू कर देता है, और जब दुनिया खरीद रही होती है तो वो भी खरीदना शुरू कर देता है। लेकिन 5% जो क्लास हैं जिसको हम इन्वेस्टर कहते हैं वो हमेशा मार्केट के सेंटीमेंट को समझते हैं, देखते हैं कि 95% लोग कब बेच रहे हैं तो वो खरीदते हैं, और 95% कब खरीद रहे हैं तो वो बेचते हैं। अब ये 5% क्लास में आते कौन लोग हैं? सबसे पहली जो ऑर्गेनाइजेशन आती है दैट इज बैंक. बैंक भी इन्वेस्टर है। जिस तरह से आप बैंक में पैसा डिपॉजिट करते हैं ना, तो बैंक उस पैसे का क्या इस्तेमाल करती है? बैंक उस पैसे को या तो लोन पर देती है, लोन पर देने के बाद भी जब पैसा बच जाता है तो बैंक इसी पैसे को, आपके जमा किए हुए पैसे को इन्वेस्ट कर देती है कहाँ पर? शेयर बाजार में। इसका मतलब अगर बैंक आपको 5% का ब्याज दे रहा है तो ऐसा हो सकता है कि बैंक 5% से कम की रिटर्न पर उस पैसे को कहीं इन्वेस्ट कर दे? नहीं ना, 7%, 10%, 12%, 15% बैंक ऐसी जगह निवेश करती है जहां आपको देने वाली ब्याज से ज़्यादा पैसा बैंक कमा सकता है। इसीलिए बैंक भी एक इन्वेस्टर है और वो इन्वेस्ट करता है कहाँ पर? share market में। म्यूचुअल फंड्स, म्यूचुअल फंड्स जो होते हैं वहाँ पर बड़ी बड़ी कंपनीज के म्यूचुअल फंड्स होते हैं, लोग वहाँ पर छोटे छोटे पैसे को इन्वेस्ट करते हैं और म्यूचुअल फंड 5% क्लासेस में आते हैं। दूसरा इंश्योरेंस कंपनीज। अब इंश्योरेंस कंपनीज क्या करती हैं? इंश्योरेंस आपने करवाया, मान लीजिए आपने एलआईसी का कोई इंश्योरेंस लिया, वो इंश्योरेंस कंपनीज भी उस पैसे को जो आपसे पॉलिसी के रूप में लिए हैं उसको इन्वेस्ट कर देती हैं कहीं ना कहीं। ज़्यादातर इंश्योरेंस कंपनी भी share market में इन्वेस्ट करती हैं। फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस, बहुत सारे लोग फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस चलाते हैं, बड़े बड़े बैंक्स हैं, बड़े बड़े फाइनेंसर्स हैं, बड़े बड़े प्राइवेट फंडिंग करने वाले इंस्टीट्यूशंस हैं जिनको हम फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट कहते हैं, और ये फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस भी 5% क्लास में आते हैं। डोमेस्टिक एंड Institutional investor DII, domestic and institutional investor, मतलब आपके देश के, हमारे देश के जो इंस्टीट्यूशन हैं जो फाइनेंस में काम करते हैं वो भी इन्वेस्ट करते हैं share market का। और फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स FII, ये भी इन्वेस्ट करते हैं share market में। मतलब यदि आपको शेयर बाजार में पैसा बनाना है ना, तो आप देखिए कि इन लोगों की शेयर की बाइंग एंड सेलिंग की टेंडेंसी क्या है। अगर आप ये समझ गए कि ये लोग, ये ऑर्गेनाइजेशन, ये 5% क्लास किस तरह से शेयर को खरीदते बेचते हैं, उसी टेंडेंसी को आप फॉलो करते हैं तो आप आसानी से पैसा बना सकते हैं। कुछ लोग क्या करते हैं कि आ, शेयर खरीदते हैं या बेचते हैं या ट्रेड करते हैं या इंट्राडे करते हैं, रेगुलर टीवी के सामने बैठे रहते हैं और टीवी पे जो शोज़ आ रहे हैं इस तरह के फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के या ब्रोकर्स के या एंकर्स के, वो मार्केट को प्ले करते हैं, लोगों के सेंटिमेंट्स के साथ खेलते हैं। वहाँ पर ऐसा आपको सिखाया और बताया जाता है कि भाई ये शेयर खरीदोगे तो फ़ायदा होगा। कहीं ना कहीं वो एक स्ट्रेटेजी होती है, एक पेड कैंपेन होता है जिसके थ्रू लोग इन्वेस्ट करते हैं। तो ये चीज़ें मैंने आपको बेसिक बताई हैं। अगर आप बहुत डीप डिटेल चाहते हैं तो स्टॉक मार्केट मिलियनेयर के नाम से मेरा एक फ्री कोर्स यूट्यूब चैनल पर मेरे है, उसको आप ज़रूर देखें, सब्सक्राइब कर लें उसको। साथ ही साथ कोई इन्फॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं कि आप share market में कब से इन्वेस्टिंग शुरू कर रहे हैं, या अगर करते हैं तो कितना अच्छा प्रॉफिट या कितना लॉस आपको हुआ है, या क्या आपने सही ट्रेनिंग या गाइडेंस के बाद ही share market में इन्वेस्ट करना शुरू किया है। आपके मन का कोई भी प्रश्न हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर अमित माहेश्वरी आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।